जय श्री हरि। Spiritual Gyan में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम जानेंगे माता सीता की चूड़ामणि की महिमा के बारे में। माता सीता की मुंह दिखाई में उनकी सबसे छोटी सास केकई ने उन्हें अयोध्या का सबसे सुंदर भवन कनक भवन उपहार में दिया, तो उनकी मझली सास माता सुमित्रा ने अपने जूड़े से चूड़ामणि निकालकर सीता जी के जूड़े में लगा दी थी। वहां उपस्थित लोगों को आश्चर्य हुआ कि माता केकई ने तो मुंह दिखाई में कनक भवन की रत्न जटित कुंजी बहू सीता के आंचल से बांध दी है, जबकि माता सुमित्रा ने तो केवल अपने जूड़े से निकालकर यह छोटी सी चूड़ामणि जनक नंदिनी को उपहार स्वरूप दी है। वह तो बड़ी कृपण यानी कि कंजूस हैं। तब कुलगुरु महर्षि वशिष्ठ ने सभी उपस्थित जनों को चूड़ामणि की महिमा और इतिहास बताते हुए कहा, संसार का दिव्यतम स्त्री आभूषण है चूड़ामणि। चूड़ामणि जूड़े में लगाए जाने वाला वह आभूषण है जिसकी समानता केवल श्रीमन नारायण के हृदय पर शोभामान कौस्तुभमणि ही कर सकती है। संसार के समस्त आभूषण मिलकर भी इस चूड़ामणि की समानता नहीं कर सकते। कहाँ से आई है ये दिव्य चूड़ामणि? देवताओं और दानवों द्वारा अमृत प्राप्ति के लिए किए गए समुद्र मंथन से एक एक करके चौदह रत्न, जिसमें कि माता लक्ष्मी, कौस्तुभमणि, कल्पवृक्ष, वारुणी सुरा, धन्वंतरी वैद्य, चंद्रमा, कामधेनु, ऐरावत हाथी, अप्सरा रंभा, कालकूट विष, उच्चैःश्रवा घोड़ा, पांच जन्य शंख, परिजात का वृक्ष, अमृत कलश निकले थे। महालक्ष्मी के प्राकट्य से पहले उन्हीं के समान रूप रंग वाली अपूर्व सुंदरी रत्नाकर नंदिनी, जो कि समुद्र तनया थी, प्रकट हुई। भगवान श्री हरि को देखते ही रत्नाकर नंदिनी अपना हृदय उन्हें समर्पित कर बैठी। तभी भगवान की नित्य शक्ति क्षीरोदतनया साक्षात महामाया लक्ष्मी जी प्रकट हो गईं। उन्हें देखकर ऐसा जान पड़ता था मानो चमकती हुई बिजली प्रकट हो गई हो। उन्होंने अपने हाथों में सुशोभित सफेद, नीले, पीले, लाल और कुरबुरी इन पांच रंगों की कमलमाला समस्त गुणों के आश्रय व निरपेक्ष भगवान नारायण को पहना दी और चुपचाप उनके अनुग्रह की प्रतीक्षा करती हुई उनके निकट स्थित हो गईं। समुद्र की ज्येष्ठ पुत्री रत्नाकर नंदिनी मन मसोस कर वहीं खड़ी रह गई। उसके मन के भावों को जानकर श्रीहरि स्वयं उनके पास जाकर बोले, मैं तुम्हारे मन के भावों को जानता हूँ। पृथ्वी का भार हरने के लिए मैं जब जब अवतार धारण करूँगा तब तुम मेरी सहारिणी शक्ति के रूप में अवतरित होंगी।
कलयुग के अंत में कल्कि रूप में जब मैं प्रकट होऊंगा तब तुम्हें पूरी तरह अंगीकार करूंगा। अभी सतयुग है। त्रेता और द्वापर युग में तुम त्रिकूट पर्वत शिखर पर वैष्णवी नाम से अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए तप करो। तब रत्नाकर नंदिनी ने अपने पिता द्वारा दी गई रत्न जड़ित चूड़ामणि, जिसे विश्वकर्मा ने बनाया था, अपने जूड़े से निकालकर श्री हरि को भेंट कर दी और तप करने के लिए चले गईं। भगवान श्री हरि ने वह चूड़ामणि पास खड़े देवराज इंद्र को भेंट कर दी, क्योंकि वह उसे ललचाई दृष्टि से देख रहे थे। इंद्र ने वह चूड़ामणि इंद्राणी के केशों में सजा दी। देवराज इंद्र शंबरासुर से बहुत दुखी थे। वे उसे पराजित नहीं कर पा रहे थे। उन्होंने शंबरासुर से युद्ध में महाराजा दशरथ से सहायता मांगी। महारानी केकई ने अपने पिता के यहाँ शस्त्र चलाना सीखा था और वे रथ हाँकने की विद्या में भी पारंगत थीं। उनकी सहायता से महाराज दशरथ ने शंबरासुर को परास्त कर दिया। देवराज इंद्र के आमंत्रण पर वे महारानी केकई के साथ सदेह देवलोक गए। इस अवसर पर इंद्र ने महाराज दशरथ को स्वर्गलोक की मंदाकिनी के राजहंसों के चार पंख भेंट किए और इंद्राणी ने चूड़ामणि महारानी केकई को भेंट में देते हुए कहा, जिस स्त्री के केशों में यह दिव्य चूड़ामणि रहेगी उसका सौभाग्य अखंड रहेगा। उसके पति के राज्य में अकाल और अतिवृष्टि जैसी आपदाएं नहीं आएंगी और कोई शत्रु उन्हें पराजित नहीं कर सकेगा। महारानी केकई ने अयोध्या आकर वह चूड़ामणि यह सोचकर सुमित्रा जी को दे दी कि मुझे तो महाराजा दशरथ और प्रजा का प्यार वैसे ही सबसे ज़्यादा मिल रहा है। मंझली रानी सुमित्रा दिन रात परिवार की सुख सुविधा में लगी रहती हैं। हमारा सौभाग्य सुहाग भी एक ही है, अतः इसकी असली हकदार तो सुमित्रा ही है। प्रभु श्री राम के विवाह के बाद माँ जानकी की मुँह दिखाई की रस्म शुरू हुई। कृपा की मूर्ति महारानी सुमित्रा ने जब घूंघट की ओर से जनक दुलारी का मुख देखा तो वे बस उन्हें देखती ही रह गईं और वात्सल्यवश नववधु को सौभाग्य का आशीर्वाद देते हुए उन्होंने अपने केशों से सजी चूड़ामणि को निकालकर जानकी जी के जूड़े में सजा दिया। वनवास के लिए जाते समय सीता जी ने कषाय गेरुआ साड़ी तो धारण कर ली, परंतु कुल गुरु वशिष्ठ और उनकी पत्नी अरुंधति के कहने पर आभूषणों का त्याग नहीं किया। रावण द्वारा हरण किए जाने पर वह पुष्पक विमान से अपने आभूषण जगह जगह डालती रहीं। लंका पहुंचने तक केवल चूड़ामणि ही उनके पास शेष रह गई थी। चूड़ामणि की महिमा जानने के कारण ही उन्होंने उसे अपने शरीर से अलग नहीं किया था। सीता जी की खोज में जब हनुमान जी अशोक वाटिका में जाकर श्री राम की मुद्रिका माँ जानकी को देते हैं और कहते हैं, मातु मोहि दीजे कछु चीन्हा, जैसे रघुनायक मोहि दीना। चूड़ामणि उतारी तब दयु, हर्षम समेत पवन सुत लयु। तब वही चूड़ामणि सीता जी ने प्रभु श्री राम को अपनी पहचान बताने के लिए हनुमान जी को दी थी। वह जानती थी कि जब तक यह चूड़ामणि प्रभु श्री राम के पास नहीं पहुंचेगी, लंका का विनाश और रावण की पराजय संभव नहीं होगी। तो कैसी लगी आपको माता सीता के चूड़ामणि की महिमा? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इसी तरह की और वीडियोस को देखने के लिए Spiritual Gyan चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को भी अपने प्रियजनों के साथ शेयर करें। अपना समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।